हेलो फ्रेंड्स, तो welcome back to my channel tech with Sanjay. तो आज हम लोग बात करेंगे मोबाइल battery के बारे में। तो मतलब battery जो है पहले रिमूवेबल battery आता था, अभी क्यों Non-removable battery company ने प्रोवाइड किया है। अभी जो है आपको battery निकालना नहीं पड़ता है और battery निकाल भी आप नहीं पाओगे, तो ये क्यों चेंजेस किया गया है इसके बारे में बात करेंगे। और इस Non-removable battery का फ़ायदा क्या है, मतलब एडवांटेज क्या है और disadvantage क्या क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे और देखेंगे, जानेंगे क्या क्या चीज़ जो है इसका फ़ायदा है और क्या क्या जो है इसका घाटा है। ठीक है, तो शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो में नहीं हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करना और चैनल में भी नहीं हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस battery के बारे में, क्यों जो है ये Non-removable battery जो है अभी आ, चल रहा है। पहले तो भाई आप battery जो है निकाल सकते थे, अभी जो है ये battery जो है आप बिल्कुल भी निकाल नहीं पाओगे। तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, तो बहुत ही मतलब खर्चे का काम है। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है इसका, क्यों battery जो है इस तरह का अभी दिया जा रहा है। तो सबसे पहला पहले एडवांटेज के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या इसका फ़ायदा है। ठीक है, इसका जो है आपको पहले जो है battery जब आप निकाल पाते थे तब जो है आपको battery निकाल निकाल कर जो है आपको सिम चेंज करना पड़ता था, मेमोरी चेंज करना पड़ता था। पर अभी जो है कंपनी ने जो है डायरेक्ट आपको जो है साइड में ही इसका पिन दे देता है। ठीक है, आप डायरेक्ट यहाँ से बाहर से ही जो है सिम ट्रे निकाल सकते हो और मेमोरी कार्ड भी वहाँ से ही डाल सकते हो। तो आपको बार बार खोलने की जो है ज़रूरत नहीं पड़ता है और battery जो है वो आपका लास्टिंग भी ज़्यादा करता है। ठीक है, और ये हो गया आपका सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है सिम ट्रे जो है आपका बाहर में मिल जाता है, अंदर में बार बार जो है आपको खोलना नहीं पड़ता है। ये एक चीज़ है जो बहुत ही अच्छा बात है नॉन Non-removable battery के बारे में। और उसका बाद जो है आपका आएगा सेकंड वाला एडवांटेज। तो अगर जो है आपका फ़ोन जो है battery, आपका फ़ोन अगर गिर भी जाता है तो पहले क्या होता था, अगर गिर जाता था तो भाई इसका कवर निकल जाता था, battery निकल जाता था। तो अभी जो है ऐसा नहीं होता है, अभी जो है ये फिक्स आता है। हाँ, आपका थोड़ा सा साइड साइड में शायद थोड़ा सा डैमेज हो सकता है, पर पहले के जैसे जो है आपका पूरा कवर खुल के नहीं आता और जो है आपका battery जो है खुल के नहीं आता है। तो वो एक अच्छी बात है, मतलब मोबाइल जो है वो थोड़ा अच्छा हो जाता है, बिट को बिल्ड क्वालिटी जो है अच्छा हो जाता है और आपका मोबाइल भी लास्टिंग जो है ज़्यादा करता है। ठीक है, गिरने से भी जो है बहुत ज़्यादा सेफ होता है। पहले तो ये नहीं होता था, आपका पूरा कवर निकल के आ जाता था, कभी-कभी तो साथ में battery भी निकल कर आ जाता था, सिम ट्रे भी निकल जाता था। तो बहुत ही मतलब पहले जो था अभी जो था अभी जो है बहुत ही डिफरेंस है उसका। ठीक है, उसके बाद तीन नंबर में बात करते हैं। तो तीन नंबर में क्या अच्छा चीज़ है, तो तीन नंबर में मुझे लगता है जो है इसका आपका कवर जो है पूरा सील है, आप battery खोल नहीं पाते हो तो इसका कारण जो है आपको यहाँ पर जो है धूल, डस्ट, ठीक है, धूल धूल यहाँ पर अंदर में नहीं जाता है ज़्यादा। तो इसके लिए जो है अंदर में पूरा आपका मतलब पूरा क्लीन रहता है, बिल्कुल भी क्लीन रहता है। तो क्लीन रहने का कारण जो है इसका जो है ज़्यादा गंदा नहीं होता है और गंदा नहीं होने का कारण जो है मोबाइल भी अच्छा में, अच्छा कंडीशन में रहता है, ठीक है। और अगर आप पहले जब खोलते थे इसको तो भाई खोला, battery निकाला, ऐसे करते करते मतलब अंदर में धूल चला जाता है, बहुत ज़्यादा जो है इसका प्रॉब्लम होता था। अभी जो है उसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आप इसको खोल ही नहीं पाओगे बैक साइड को, तो आपका पूरा सील है, तो यहाँ पर आपको धूल भी जाने का चांस नहीं है और बहुत ही अच्छा चीज़ है ये, ठीक है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। और शायद आपको थोड़ा-थोड़ा जो है पानी में अगर बाई चांस गिर भी गया तो आपको थोड़ा सा वाटर प्रूफ भी दे सकता है, तो ये भी एक अच्छा चीज़ है, ठीक है। तो ये सील रहता है इसीलिए जो पानी जो है फट से अंदर नहीं जा पाता है, तो वही एक बात है जो बहुत बहुत ही अच्छा बात है Non-removable battery के लिए। उसका बाद चलते हैं और चार नंबर पर चलते हैं। तो चार नंबर में जो एडवांटेज है वो भी मुझे अच्छा लगा, जो इसका लुक जो है बहुत ही अलग हो जाता है क्योंकि सील रहता है तो इसको देखने में भी एक अच्छा लगता है और सॉलिड भी होता है। मैंने बोला पहले ही कि भाई गिरने से भी जो है ये बहुत ही ज़्यादा जो है आपको सेव करता है, पहले का, पहले के मुकाबले अभी जो है आपको बहुत ज़्यादा जो है इसको सॉलिड बनाया गया है, तो, तो इसको गिरने से भी जो है इतना ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। और पहले से भी थोड़ा सा ये जो है पतला भी हो गया है, ठीक है, थिन हो गया है, स्लिम हो चुका है। और जो है इसका पहले जो है आप battery का जो होता था और सिम ट्रे अंदर में होता था, battery होता था, तो उसका जो गैप्स था उसको भी बहुत ज़्यादा जो है, इतना ज़्यादा भी स्लिम नहीं बोल सकते, फिर भी थोड़ा बहुत तो स्लिम हो चुका है उसके कारण, ठीक है। गैप जो है वो फील हो चुका है, मतलब अंदर में आपका सिम ट्रे डालने का वो सब ऑप्शन नहीं है, तो डायरेक्ट जो है ये अभी बाहर से डालता है, तो ये जो है स्लिम थोड़ा सा ज़्यादा कर सकता है कंपनी, ठीक है। तो अभी हो भी रहा है ऐसा, मोबाइल जो है स्लिम स्लिम आ रहा है, तो वो एक कारण हो गया। और उसका बाद जो हो गया इसका हायर लाइफ battery, ठीक है। battery जो है आपका लास्टिंग ज़्यादा करता है, क्योंकि आप अगर battery को, battery को बार बार निकालोगे, बार बार डालोगे, ठीक है, तो ऐसे करने से भी आपको battery का लाइफ भी जो है बहुत ही कम होता है और जो है लास्टिंग भी शायद आपका कम ही हो पाएगा। तो इसका जो फ़ायदा है, आप battery निकाल नहीं पाओगे और इसका battery लाइफ भी जो है ज़्यादा रहेगा। तो ये चीज़ जो है मुझे बहुत ही अच्छा लगा तो battery के लिए। और इसका disadvantage क्या है बोलने से, मतलब इसका घाटा क्या है कि भाई ये battery हम लोग निकाल नहीं पाते हैं, तो इसका घाटा जो है मैं बता देता हूँ आपको। जो है आपका अगर battery जो है ख़राब भी हो गया तो आप इसको एक्सचेंज कर नहीं पाओगे, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर आपका battery का कोई इशू हो गया, कोई प्रॉब्लम हो गया तो आप इसको एक्सचेंज करना नहीं पाओगे।
और एक चीज़ है कि भाई अगर आप एक्सचेंज कर भी लोगे, ठीक है, अगर आप एक्सचेंज कर भी लोगे तो वो आप पहले के तरह जो है घर में नहीं कर पाओगे, घर में नहीं कर पाओगे, आपको सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, जाने के बाद उसको मोबाइल दिखाना पड़ेगा और वो ये सील तोड़ेगा तो मोबाइल का हालत भी थोड़ा ख़राब हो जाता है, मतलब स्क्रैचेस आ जाता है जब वो लोग खोलने का कोशिश करता है और battery को निकालेंगे फिर नया डालेंगे तो उसमें जो है उन लोगों को भी पेमेंट करना पड़ता है, ठीक है, उन लोगों का चार्जेस भी होता है, तो उन उसमें क्या होता है हम लोगों का घाटा होता है और पैसा जाता है। अगर ये रिमूवेबल battery होता तो हम लोग battery ख़रीद कर लाकर खुद ही हम लोग चेंज कर पाते हैं, ठीक है। तो ये एक जो है disadvantage है इसका। उसका बाद जो है और एक चीज़ है तीन नंबर में जो आता है इसका disadvantage, वो हो गया आपका, पहले क्या होता था रिमूवेबल battery जब आप मोबाइल का battery निकाल पाते थे तो होता था कि भाई आपका मोबाइल जब भी हैंग हो जाता था तब जो है हैंग होता तो आप तो भाई स्क्रीन में कुछ कर नहीं पाते और मोबाइल स्विच ऑफ भी नहीं होता, ऑन भी नहीं होता, क्या करूँ क्या नहीं करूँ, तो भाई डायरेक्ट आप कवर खोल के battery निकाल देते थे और फिर लगा देते थे। तो इस तरह से जो है आपका मोबाइल जो है फिर से चालू होना शुरू हो जाता था। अभी वो नहीं होता है, अभी आपको मोबाइल का battery निकाल नहीं पाओगे और इसको जो है अगर हैंग कर दिया तो मुश्किल हो जाता है, ठीक है, हैंग होता है तो मुश्किल हो जाता है। पर इसी के लिए जो है ये disadvantage है, मतलब आपका मोबाइल battery नहीं निकाल पाते हो। अगर आप इसको रीसेट भी करना चाहते हो तो भाई तब भी आप कर नहीं पाते हो, क्योंकि आपका मोबाइल जो है ऑन ही रहता है, फंस जाता है स्क्रीन, और आप इसको स्विच ऑफ भी ऑन भी कुछ भी कर नहीं पाते हो, तो आप किस तरह से इसको रीसेट करोगे, तो वही एक प्रॉब्लम है। तो पहले आप battery निकाल कर डाल कर फिर से रीसेट कर पाते थे, पर अब जो है वो फैसिलिटी नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ वजह भी जब मैं बताता हूँ आपको, एक वजह जो है मुझे मिला था तो उसके बारे में से थोड़ा बात कर लेते हैं कि भाई मोबाइल जो है Non-removable मतलब battery निकाल नहीं पाते हैं तो भाई इसमें आपको disadvantage क्या होता है, मतलब कंपनी का क्या फ़ायदा रहता है इसमें, ठीक है, कंपनी का फ़ायदा भी रहता है, तो मैंने ऐसा भी कुछ सुना हुआ है। तो कंपनी का फ़ायदा क्या होता है भाई, battery का लाइफ जो होता है वो आपका दो साल या फिर तीन साल ही होता है, ठीक है। इतना ज़्यादा आपका मोबाइल जो है ज़्यादा battery लाइफ नहीं होता है, क्योंकि battery जो होता है उसका अंदर में भी लिक्विड होता है, तो अगर वो मतलब चार्ज ही अगर अच्छा से नहीं लेगा तो भाई आपका जो है battery लाइफ जो है कम हो जाएगा। जैसे ही आपका दो साल तीन साल हो जाएगा तो battery लाइफ धीरे धीरे कम होता जाएगा, ठीक है। तो उस टाइम उस समय जो है आप battery को चेंज नहीं कर पाते हो, तो आपको करना क्या पड़ता है, आपको डायरेक्ट नया मोबाइल ख़रीदना पड़ता है, इसको बेच के या फिर इसको घर में ही रख के। तो वो एक चीज़ है भाई, कंपनी आपको जो है फोर्स कर लेता है, मतलब दो साल तीन साल का बाद जो है आपको फिर से नया लेना ही पड़ेगा। तो वही चीज़ है, कंपनी का भी कुछ फ़ायदा देखना पड़ता है। अगर आप रिमूवेबल battery रखोगे तो भाई battery चेंज करो, डालो नया, फिर चलाते रहो दो साल तीन साल, तो कंपनी भाई क्या करेगा अगर मोबाइल सेल ही नहीं होगा तो। तो ये एक चीज़ है कंपनी का, ठीक है। कंपनी का भी फ़ायदा देखने के बाद ही इसको जो है इस तरह से बनाया गया है। तो दो साल तीन साल का बाद फिर से हम लोग इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो वही बात है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और आगे भी मिलेंगे इसी तरह का वीडियो के साथ और नया नया टॉपिक के साथ। तो आज के लिए इतना ही है। बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much. Video में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।